Hi everyone, V two Academy में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। यह वीडियो आप सभी के लिए बहुत इंपॉर्टेंट होगा अगर आप जेईई मेन के ऑनलाइन एग्जामिनेशन को अटेम्प्ट करने वाले हैं। इस बार मैक्सिमम बच्चे ऐसे हैं जिनको ये बात पता ही नहीं है कि CBT एग्जामिनेशन जो होते हैं, कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट जो कंप्यूटर पे लिया जाता है, उससे अटेम्प्ट कैसे करना है। तो आज के इस वीडियो में पूरी सिंपल तरीके से मैं आपको बताने का प्रयास करूंगा कि अगर आप ऑनलाइन एग्जामिनेशन देने जा रहे हैं, आपको अगर कंप्यूटर नहीं भी चलाने आता है ना, तब आपको कैसे एग्जामिनेशन को अटेम्प्ट करना है, जिससे कि एक सिंपल से सिंपल बच्चा जो कि अभी तक कंप्यूटर का यूज नहीं भी करा है वो भी समझ पाए। सो वीडियो को पूरी ध्यान से देखिएगा। उससे पहले आप सभी से एक प्यारा सा रिक्वेस्ट है, सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा लीजिएगा। We two academy आप सभी के लिए बहुत सारी इंपॉर्टेंट कंटेंट लेकर के आती रहती है। जेईई मेन के एग्जामिनेशन होने से लेकर के टिल एडमिशन, जब तक आपके एडमिशन नहीं हो जाते तब तक आपको सपोर्ट किया जाता है। आपके मार्क्स पे कौन सा बेस्ट से बेस्ट कॉलेज हो सकता है वो भी हम लोग काउंसलिंग के माध्यम से आपको दिलाने का प्रयास करते हैं। सो अभी सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा लीजिए। देखो, सबसे पहले हम ये समझते हैं कि आपको किस किस तरह का प्रॉब्लम हो सकता है। सबसे पहला प्रॉब्लम, मान के चले आपने क्वेश्चन को मार्क कर दिया, ठीक है, लेकिन लास्ट में आपको मार्क्स ही नहीं मिला, ऐसे प्रॉब्लम्स भी होता है। तो किन किन बातों का आपको ध्यान रखना है इसके लिए। दूसरी प्रॉब्लम आपको ये आती है, हमने क्वेश्चंस को अटेम्प्ट तो कर दिया, मार्क तो कर दिया, लेकिन अब मुझे उसे हटाना है मुझे, क्योंकि मान के चलो आपने बी मार्क कर दिया, लेकिन बाद में आपको पता चलता है कि नहीं, बी नहीं बल्कि डी उसका आंसर होगा, तो फिर चेंज कैसे करना है, सारी चीजें आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा। तो चलिए शुरू करते हैं, सिंपल तरीके से हम समझते हैं। देखो, सबसे पहले आपके सामने इस तरीके का इंटरफेस आएगा, ठीक है। यहां पे आपको अपना एप्लीकेशन नंबर जो कि यूजर नंबर है और पासवर्ड, पासवर्ड आपके डेट ऑफ बर्थ होगा, उसको डाल करके यहां पे आपको लॉगिन पे क्लिक कर लेना है, ठीक है। सिंपल जो इंटरफेस आपको दिखेगा ना, ये ऐसा दिखेगा, आप यहां पे देख सकते हैं। इसी तरीके का सेम इंटरफेस आपको दिखेगा। यहां पे देखो, चीजें जो है ना आपके लिए समझना बहुत जरूरी है, क्योंकि ये जब नहीं समझेंगे ना तो आप आगे क्वेश्चन अटेम्प्ट ही नहीं कर पाएंगे। जो इंपॉर्टेंट चीजें हैं वो यहीं से स्टार्ट होता है। सबसे पहले यहां पे आपको लैंग्वेज सेलेक्ट करने का ऑप्शन आता है, इंग्लिश हिंदी तो मैंडेटरी होगा ही होगा। उसके अलावा आप जिस स्टेट से हैं, आपने जो लैंग्वेज प्रीफरेंस फिल करा है वो सारे लैंग्वेज यहाँ पे आपको दिखेंगे। आप डाल करके आपको जिस लैंग्वेज में एग्जामिनेशन देना है यहाँ पे आप लोग सेलेक्ट कर लीजिएगा, ठीक है। उसके बाद में देखो, पेपर में आपके तीन कैटेगरी होते हैं, ए, बी और सी, मतलब कि फिजिक्स, केमिस्ट्री और मैथमेटिक्स। इसमें भी आपको पता होगा कि भाई पच्चीस पच्चीस क्वेश्चन अटेम्प्ट करना है, तीनों से कितने क्वेश्चन, पच्चीस क्वेश्चन, बट इसमें होता है तीस क्वेश्चन। कितने क्वेश्चन होते हैं, तीस क्वेश्चन। तो इसके भी सब टॉपिक आप कह सकते हैं या फिर सब पार्ट कह सकते हैं कि यहां पे आपके ए और बी होगा, ए में आपके बीस क्वेश्चन, वहीं बी में आपके दस क्वेश्चन होते हैं, जिसमें से आपको पांच बनाना होता है। ये बात आपको पता होगा, जो न्यूमेरिकल टाइप के क्वेश्चन होते हैं उसमें से आपको पांच ही बनाना होता है। सेम इसी तरीके से भी इसमें रहेगा, तीस में से पच्चीस बनाना होगा, जिसमें पार्ट बी से पांच क्वेश्चन आपको छोड़ना है और पार्ट ए के टोटल बीस क्वेश्चन आपको अटेम्प्ट करने हैं। उसी तरीके से आपके मैथमेटिक्स में भी होते हैं। तो यहाँ पे आपके सेक्शन बने होंगे, लेकिन उससे पहले हम ये समझते हैं, देखो यहाँ पे पांच इंस्ट्रक्शन आपको समझना है। सबसे पहला, you have not visited the questions yet. अगर आपने अब तक क्वेश्चन नहीं देखा है, क्वेश्चन पे विजिट नहीं करा है, तो वो जो गोला है वहां पे आपको व्हाइट दिखेगा, ठीक है, पहले समझो। दूसरे नंबर पे रेड कब दिखेगा आपको, you are not answer the question. अगर आपने क्वेश्चंस का आंसर नहीं किया है, मतलब देखा तो है बट आंसर नहीं किया है, तो आपको वहां पर रेड दिखेगा। अगर आपने आंसर कर दिया है तो वहां पे आपको ग्रीन दिखेगा, ठीक है। मतलब सारे ये कलर्स आपको याद रखने होंगे। वहीं उसके अलावा आप देख सकते हैं, मतलब ये पांच कलर आपको जो यहाँ पे दिख रहा है ये आपको याद रखना होगा कि अगर आप नहीं देखे होंगे क्वेश्चन को तो व्हाइट दिखेगा, अगर आपने क्वेश्चन को देख लिया लेकिन अटेम्प्ट नहीं करा है तो आपको वहां पे रेड दिखेगा, अगर आपने क्वेश्चन को देख करके अटेम्प्ट कर दिया है तो आपको वहां पे ग्रीन दिखेगा। If you not answer the question but you have mark the question for review, आपने क्वेश्चन को आंसर नहीं किया लेकिन मार्क्स फॉर रिव्यू के लिए करा है तो आपको यहां पे वायलेट कलर का दिखेगा, बैगनी दिखेगा, ठीक है। वहीं बैगनी के अंदर एक ग्रीन कलर का ऑप्शन आएगा तब जब आपने क्वेश्चन का आंसर और मार्क फॉर रिव्यू करा है, मतलब आंसर तो कर दिया है लेकिन आप उसे एक बार फिर से देखना चाहते हैं कि हाँ हमने सही टिक करा है या फिर नहीं टिक करा है। Will be consider for evaluation. देखो ये दोनों थोड़ा सा कंफ्यूजिंग वाला चीज है। देखो दोनों में अंतर क्या है मैं आपको बता देता हूं। दोनों में आपने क्वेश्चन को मार्क तो करा है, ठीक है, इसमें भी क्वेश्चन को आपने टिक कर दिया है और इसमें भी आपने क्वेश्चन को टिक कर दिया, लेकिन यहाँ पे दो ऑप्शन होगा, मैं आपको दिखाऊंगा आगे चल के कि वहां पे आपको दो ऑप्शन होता है। एक होता है मार्क फॉर रिव्यू यानी answer and marks for review, और दूसरा होता है not answer the question. आपके ये इवेल्युएशन में काउंट नहीं होगा बल्कि ये इवेल्युएशन में आपके काउंट होंगे। अगर यहाँ पे चीजें समझ में नहीं आ रही है तो आगे आपका क्लियर हो जाएगा, पहले आप ध्यान से समझो, ठीक है। उसके बाद में हर एक क्वेश्चन को अटेम्प्ट करने के बाद आपको सेव एंड नेक्स्ट पे क्लिक करना है। अगर आप सेव एंड नेक्स्ट पे क्लिक नहीं करेंगे तो वो कंसीडर नहीं होगा आपके क्वेश्चन। चलो अब हम समझते हैं प्रैक्टिकल करके। थोड़ा सा नीचे आकर के I have read, मतलब सारे इंस्ट्रक्शंस को मैंने रीड कर लिया, उसके बाद में प्रोसीड पे देखो ये वाली इंस्ट्रक्शन आपको वहां भी दिखेगा, ठीक है। जब आप क्वेश्चन अटेम्प्ट करने जाओगे तो ये इंस्ट्रक्शन आपके सामने दिखेगा, वहां पे क्वेश्चन हमारे सामने आ गया। देखो क्वेश्चन अटेम्प्ट कैसे करना है, देखो इस तरीके से आपके यहाँ पे टोटल नब्बे क्वेश्चन यहाँ पे दिख रहा है आपको, ठीक है, जिसमें कि आपके तीन सब्जेक्ट में होते हैं। यहाँ पे आपके फिजिक्स, केमिस्ट्री और मैथमेटिक्स तीन सेक्शन होगा, जिसमें से स्टार्टिंग के तीस क्वेश्चन एक सेक्शन में स्टार्ट, उसके बाद के तीस क्वेश्चन दूसरे सेक्शन में, और उसके बाद के तीस क्वेश्चन तीसरे सेक्शन में होगा, जिसमें सेक्शन बी के आपके पांच ही क्वेश्चन अटेम्प्ट करना होगा। समझ रहे हो ना, तीनों ही सेक्शन के सेक्शन बी वाला ऑप्शन जो रहेगा आपके। अब मैं आपको समझाता हूं। देखो अगर मान के चले मुझे ये क्वेश्चन अटेम्प्ट करना है और मान के चले इसका ऑप्शन नंबर बी है, ठीक है, तो अगर मैं एकदम क्लियर हूं कि हाँ एकदम यही सही है तो मुझे सेव एंड नेक्स्ट पे क्लिक करना है। किस पे करना है?
सेव एंड नेक्स्ट पे, जैसे मान के चले मैंने सेव एंड नेक्स्ट पे क्लिक कर, कर दिया तो वो बिल्कुल फाइनल, यहाँ पे देख सकते हैं ग्रीन कलर का ऑप्शन आपको दिख रहा है, मतलब वो फाइनल हो चुका है क्वेश्चन, ठीक है। उसके बाद में मान के चले इसका ऑप्शन आ जाता है सी, तो इसमें देखो तीन ऑप्शन आपको दिखता है, क्लियर है, सेव एंड नेक्स्ट है, save and mark for review यहाँ पे आपको दिख रहा है। अब यही डिफरेंस मैं आपको समझाना चाहता हूं, save and mark for review और एक mark for review and next. मान के चले आपने save and mark for review करा है तो इसका क्वेश्चन का जो आंसर है वो कंसीडर किया जाएगा। मान के चले लास्ट में आपके पास टाइम नहीं होता है देखने का, मतलब लास्ट में आप इस पे विजिट नहीं कर पाते हैं तो आपका ये कंसीडर हो जाएगा, मतलब इसके आपको मार्क्स मिल जाएगा। लेकिन वहीं आप इस पे क्लिक करते हैं mark for review and next और आप बाद में नहीं देखते हैं, रिव्यू नहीं करते हैं तो वो कंसीडर नहीं किया जाएगा और इसके मार्क्स आपको नहीं मिलेंगे। तो मतलब मैक्सिमम जगह पे आप save and mark for review का ही यूज करें। इसमें आपको दोनों ही ऑप्शन होते हैं कि भाई पहले तो आपने सेव कर दिया और उसके बाद फिर मार्क फॉर रिव्यू, आप रिव्यू एक बार कर रहे हैं। देखो इसमें ऑप्शन किस तरीके से आपको बन करके आएगा। जैसे मैंने save and mark for review किया था, देखो यहाँ पे कौन सा आ गया, वैलेट के बीच में क्या है, ग्रीन कलर है, मतलब आपको आपने सेव कर दिया है। मतलब अगर आप रिव्यू नहीं कर पाते हैं तो जो फाइनल मार्क्स बनेगा ना उसमें ये मार्क्स कंसीडर होगा। लेकिन आप देखो यहाँ पे अगर मैं थर्ड नंबर क्वेश्चन का मान के चले कि थर्ड नंबर क्वेश्चन का मैं सी सिलेक्ट करता हूं और ओनली मार्क फॉर रिव्यू करता हूं तो यहाँ पे वायलेट कलर का सिर्फ आ रहा है, इसके अंदर ग्रीन नहीं आ रहा है। इस वजह से जब मैं फाइनल सबमिट करूंगा तो मुझे अटेम्प्ट कितना क्वेश्चन दिखेगा, तीन क्वेश्चन। कौन कौन सा क्वेश्चन, एक में मैंने आंसर करा है, मतलब आपको पता है कि सेव एंड नेक्स्ट पे मैंने क्लिक करा था, ग्रीन कलर का हो गया था, पूरा पूरा जो बॉक्स था वो ग्रीन कलर का हो गया था। एक मैंने मार्क फॉर रिव्यू करा है, मतलब मैं बाद में उसे देखूंगा, लेकिन अगर मैं बाद में नहीं देखता हूं तो उसके मार्क्स कंसीडर नहीं होंगे। और एक answered and mark for review, मतलब बाद में मैं देख पाया तो ठीक है और नहीं देख पाया तो मेरे वो आंसर जो है कंसीडर होंगे। मतलब मैंने तीन क्वेश्चन को अभी तक अटेम्प्ट करा है, जिसमें से सतासी क्वेश्चन मैंने अभी तक not visited, मैंने अभी विजिट ही नहीं करा है। और अगर आपको मतलब आप पूरे क्वेश्चन को विजिट करेंगे, पूरे क्वेश्चन को देखेंगे और अच्छे तरीके से आपके पास लंबा टाइम होगा। उसके बाद में यहाँ पे आपको दो तरह का ऑप्शन आएगा, are you sure you want to submit for final marking, no changes will be allowed there after submission. अगर आप सबमिट कर देंगे तो आपके पास चेंज करने का कोई अलाउ नहीं होगा। लेकिन हाँ, यदि आप सबमिट नहीं करते हैं, नो पे क्लिक करते हैं, तो आपके पास चेंज करने का ऑप्शन होगा। तो ये चीज आपको येस करना है। और येस आपको कब करना है, जब आप भाई आपके पास टाइम ही नहीं बच रहा है, एकदम लास्ट मिनट पे आपको लगभग आपके पास जितने टाइम मिल रहा है एकदम लास्ट मिनट पे आपको जाकर के येस करना है। और उसके बाद यहां पे देख सकते हैं thank you submitted successfully. और इस तरीके से आपको कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट को जो है सबमिट करना होता है, अटेम्प्ट करना होता है। बाकी अगर कोई भी डाउट है तो मुझे कमेंट सेक्शन में आप लोग कमेंट करिएगा।
चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा लीजिएगा। We two academy आपके टिल एडमिशन कंप्लीट सपोर्ट करने वाली है। मतलब मैंने बहुत सारे बच्चों को देखा है, अच्छे रैंक अच्छे परसेंटाइल ला लेंगे, सब कुछ उनका अच्छा रहेगा, लेकिन वो काउंसलिंग में गड़बड़ी करेंगे और अच्छे रैंक मतलब एक लाख के अंदर रैंक है और उनको कॉलेज मिल रहा है तीन लाख रैंक वाला, चार लाख रैंक वाला, मतलब गलती कर रहे हैं काउंसलिंग में। इस वजह से V two academy till admission आपके कंप्लीट सपोर्ट करेंगे। सो अभी सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा लीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।